जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं ARUNEKHA Study में। और सबसे पहले मैं आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। और इस नए साल पे कुछ नया करने के लिए मैंने आज से शुरू किया है KVS के लिए daily current affairs. ये जो current affairs है ये स्पेशली KVS एग्जाम के लिए डिज़ाइन किया हुआ है। साथ में ये भी बता दूं कि ये हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि current affairs जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन इसमें मैंने स्पेशली KVS एग्जाम क्यों मेंशन किया है ये मैं आगे आपको बताऊंगा कि आखिर इसमें क्या रीज़न है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये सभी के लिए है। और जो भी क्वेश्चंस है एकदम KVS एग्जाम को ही सोच के उन्हीं के लिए ही बनाया गया है। और आज से हम लोग ये लोग शुरू करने जा रहे हैं, तो बिना देर किए हुए, बिना ज़्यादा इधर उधर की बात किए हुए शुरू करते हैं। और आपको मुझे ये यकीन है कि आपको ये पसंद आएगा और आप ज़रूर चैनल सब्सक्राइब करके जाएंगे यहाँ से और डेली क्लास अटेंड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है और क्वेश्चन ये है कि doctor Shyama Prasad Mukherjee National Institute of Water and Sanitation has been inaugurated in which state? यानी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका जो जवाब है वो है वेस्ट बंगाल। और वेस्ट बंगाल इसका जवाब है। अब इसके साथ साथ हम क्या-क्या इंफॉर्मेशन और जान लेंगे, क्योंकि होता क्या है, हमें करना क्या होता है कि current affairs को एक जगह नोट डाउन करना होता है और जो यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिख गया बस उतना ही नहीं होता है, उसके साथ साथ कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपको अपने पास रखना चाहिए। तो वो एडिशनल इंफॉर्मेशन आपके साथ क्या-क्या होगा वो जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जहां आप नोट डाउन कर रहे हैं पहले ये जो है doctor Shyama Prasad Mukherjee National Institute of Water and Sanitation जो है, इस चीज को आप लोग लिखेंगे सबसे ऊपर, जैसे एक नंबर दे दिए या कुछ भी दे दिए आप, और उसके ऊपर ये लिख दिए ऐसे, ठीक, ये यहाँ पे आपने पूरा मेंशन कर दिया। अब उसके नीचे आप क्या करेंगे, स्टार मार्क लगाएंगे, ठीक है, स्टार मार्क लगा लगा कर आप लोग उस सारी पॉइंट्स लिखते जाएंगे और क्या-क्या पॉइंट्स है वो यहाँ पे मैं मेंशन किया हूँ। तो क्या है कि doctor Shyama Prasad Mukherjee National Institute of Water and Sanitation, अगर आप इंग्लिश में लिखते हैं तो इंग्लिश में, हिंदी में लिखते हैं तो हिंदी में ये चीज़ लिख के उसके नीचे लिखेंगे inaugurated by PM Modi in West Bengal. इसका मतलब क्या हुआ कि ये पीएम प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा ये इसका उद्घाटन किया गया था, कहाँ पे, तो वेस्ट बंगाल में, ठीक। अब उसके साथ साथ वेस्ट बंगाल के बारे में कुछ जानकारी लिख लेते हैं, क्योंकि इसके बारे में इससे ज़्यादा जानकारी हमें नहीं चाहिए।
specially for KVS exam. KVS exam के लिए ये सब इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको साथ में क्या करना है, अपना स्टैटिक पोर्शन, स्टैटिक पोर्शन भी आपको तैयार करना है, ठीक है। तो स्टैटिक पोर्शन के लिए ये बहुत ज़रूरी है, ठीक। स्टैटिक पोर्शन के लिए स्टैटिक जीके जिसको आप लोग बोलते हैं। तो सीएम जो है वेस्ट बंगाल की वो है ममता बनर्जी, ठीक। वहीं जो गवर्नर है वो है सीवी आनंदा बोस, और कैपिटल आप सबको पता ही होगा। इसके साथ साथ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछ लेता है, क्यों? क्योंकि ये स्टैटिक पोर्शन और पॉलिटी का भी पोर्शन है ये, तो इसको भी आप लोग साथ में लिखते रहेंगे तो ये चीज़ आपको याद होती जाएगी, करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक पोर्शन भी तैयार होता जाएगा। तो लोकसभा सीट और राज्यसभा सीट जो है वो कितने कितने हैं वेस्ट बंगाल में? तो लोकसभा सीट है 42 और राज्यसभा सीट है 16, ठीक। तो ये पॉइंट वाइज करके ऐसे आप लोग लिख लेंगे जहां भी आप नोट डाउन कर रहे हैं वहां पे, ठीक। तो ये आपका पूरा एक अच्छा से तैयार हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है वो है आ, भारत पे से है, सॉरी भारत पे मैं बोल रहा हूँ, भीम से है। और भीम जो कि भारत इंटरफेस फॉर मनी, और इसका जो है इसका छठा एनिवर्सरी मतलब छठा बर्थडे इसका मनाया गया है। किस तारीख को मनाया गया है? तो इसको पहले हम लोग हैप्पी बर्थडे विश कर देते हैं। तो हैप्पी बर्थडे इसको हम लोग एच बी और ये हो गया डी, हैप्पी बर्थडे हमने इसको विश कर दिया, ठीक। तो भीम जो है ये अभी अपनी छठी वर्षगांठ मनाया है इसने। तो ये किस तारीख को हुआ था ये जान लेते हैं। तो ये हुआ था 30 दिसंबर को। अब इसके साथ साथ कुछ और जानकारी ले लेते हैं कि ये कब लॉन्च हुआ था। तो जो भारत पे है वो भारत पे 30 दिसंबर 2016 को लॉन्च हुआ था और इसको लॉन्च किए थे कौन? तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने लॉन्च किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको लॉन्च किया था। ये भारत के साथ साथ चार और देशों में ये काम करता है, जैसे कि भूटान, नेपाल, यूएई और सिंगापुर। ये कुल पांच देशों में काम करता है। एक तो भारत हो गया, भारत के अलावा चार और देशों में काम करता है, भूटान, नेपाल, यूएई और सिंगापुर। तो ये चार पांच पांच देश हो गए जहां पे भीम ऐप आपका काम करता होगा। उम्मीद करता हूं सभी लोग इसे इस्तेमाल करते ही होंगे। ये किस इंटरफेस पे, मतलब किस सिस्टम पे वर्क करता है? तो ये यूपीआई सिस्टम पे काम करता है, ठीक है। यूपीआई मतलब ऑनलाइन जो ट्रांजैक्शन आप लोग करते हैं, तुरंत स्कैन करके और पैसा ट्रांसफर, वो यही होता है, ठीक है। फोन पे, गूगल पे बहुत सारा चीज़ आप लोग यूज करते होंगे, उसी की तरह एक भीम भी है। आगे बढ़ते हैं।
और अगला जो क्वेश्चन है आपके सामने वो है कि किस राज्य ने भारत की पहली नीलगिरी तहर परियोजना शुरू की है? ठीक है, नीलगिरी तहर परियोजना शुरू करने वाला भारत का, मतलब भारत किस राज्य ने पहली ये योजना फर्स्ट प्रोजेक्ट इसे लॉन्च किया है? तो इसका आंसर होगा वो होगा तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु सरकार ने इसे सबसे पहले लॉन्च किया है और कितने वर्षों के लिए लॉन्च किया है? तो पांच वर्षों के लिए, जो कि 2022 से लेकर 2027 तक चलेगा। ठीक है, तो ये लाइन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। उसी के साथ स्टैटिक पोर्शन देख लेते हैं। यहाँ पे स्टैटिक पोर्शन क्या है कि यहाँ के जो सीएम है, मुख्यमंत्री, वो कौन है? एम के स्टालिन। गवर्नर कौन है यहाँ पे? तो गवर्नर है आर एन रवि। कैपिटल आप सबको पता होगा चेन्नई। और लोकसभा जो है वो है 39 लोकसभा सीट्स है, वहीं राज्यसभा सीट्स 18 है यहाँ पे। ठीक, तो ये आप लोग याद रखिएगा, ये स्टैटिक पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं बिना देर किए हुए। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि किस रा-, राज्य सरकार ने किसानों के लिए निवेश सहायता योजना रायथु बंधु के 10वें चरण की शुरुआत की है? ये tenth phase of Rythu Bandhu, the investment support scheme for farmers, which, uh, state government, मतलब किस स्टेट गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया है? तो इसका जो जवाब होगा वो है तेलंगाना। ठीक, तो तेलंगाना जो है आप सबको पता होगा कि यह आंध्र प्रदेश से अलग हुआ एक राज्य है भारत का, जिसका कैपिटल कहाँ पे है? हैदराबाद में है। ठीक, तो इतना चीज आपको याद रहना चाहिए। और ये कब हुआ था ये आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कब ये आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था। ठीक, अब इसके बारे में जान लेते हैं। तो जो ये टेंथ फेज जो शुरू हुआ है, टेंथ फेज जो शुरू हुआ है रायथु बंधु का, ये जो है इसमें क्या होगा कि इसमें रबी क्रॉप्स, अच्छा आप लोग सुने होंगे रबी, खरीफ और जायद। ठीक है, तो रबी क्रॉप्स कब होता है, खरीफ कब होता है, ये आप लोगों को पता होगा। तो रबी क्रॉप्स के लिए इसमें सपोर्ट दिया जा रहा है सत्तर लाख चौवन हजार फार्मर्स को, जिसके लिए जो फंडिंग हुई है वो हुई है सात हजार छह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए के लिए। अब रबी क्रॉप्स कब कब होता है, तो ये अभी कौन सा सीजन चल रहा है, तो विंटर सीजन चल रहा है, तो ये विंटर में ही इसका, आ, रबी क्रॉप्स होता है। ठीक है, तो इसके लिए फार्मर्स को आ, सपोर्ट किया जा रहा है उनके क्रॉप्स के लिए, उनके एग्रीकल्चर के लिए, उनके हार्वेस्टिंग के लिए। ठीक है, तो इसमें एक रेट फिक्स किया गया है और वो रेट क्या है?
रेट है पाँच हजार रुपये पर एकड़, मतलब एक एकड़ के लिए आपको पाँच हजार रुपये इसमें दिया जाएगा। अभी तक लगभग बीस हजार, सॉरी, कुछ इस तरीके का डेटा है जिसमें मतलब इतने सारे फार्मर्स को आ, पैसे जो हैं वो भेज दिए गए हैं, उनके बैंक अकाउंट में भेज दिया गया है, ठीक है। तो इसी के साथ तेलंगाना के जो सीएम है उनका नाम है के चंद्रशेखर राव और वहाँ जो गवर्नर है उनका नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन, ठीक है, तमिलिसाई सौंदरराजन, ठीक, ये नाम आप लोग याद रखिएगा। और ये गवर्नर नाम जरूर पूछता है पेपर में, इसलिए आपको याद रहना चाहिए, ठीक। रेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस इस करंट अफेयर, इस आ, क्या बोल सकते हैं इसमें, इस न्यूज़ पे, ठीक है। रेट आपको याद रखना है। कितने फंडिंग तो खैर आप याद करें या ना करें वो कोई दिक्कत नहीं है, कितने फार्मर्स को भेजना है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। रबी क्रॉप्स पूछा है इसमें, रबी क्रॉप्स के सपोर्ट के लिए है, तो रबी क्रॉप्स कौन कौन से हो सकते हैं ये आपको जानकारी होना चाहिए इसमें। अगर आप नहीं जानते हो तो साइड में देख के कहीं से लिख लेंगे कि कौन कौन से रबी क्रॉप्स होते हैं या विंटर सीजन में कौन कौन से क्रॉप्स बोए जाते हैं। और खासकर तेलंगाना के लिए भी आप लोग आ, देख लीजिएगा कि तेलंगाना में विंटर सीजन में कौन कौन से रबी क्रॉप्स होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और जो अगला क्वेश्चन आपके सामने है वो ये है कि CRPF chief Sujoy Lal Thaosen took over the additional charge of director general of which forces. मतलब ये जो सीआरपीएफ के जो चीफ हैं, जो उसके प्रमुख हैं सुजॉय लाल थाउसेन, इन्होंने एक अतिरिक्त भार संभाला है और वो किस फोर्स के किस डिपार्टमेंट का अतिरिक्त भार संभाला है, ये क्वेश्चन आपसे बोला गया है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट फिलहाल तो मैं नहीं बोल सकता क्योंकि होगा क्या कि इनके पास ऑलरेडी दो डिपार्टमेंट के चार्जेस हैं, एक तो सीआरपीएफ की ये ऑलरेडी हैं, उसके साथ साथ ये एक और एसएसबी नेपाल बॉर्डर के ये एडिशनल चार्ज लिए हुए हैं वहाँ पे, और ये एक दूसरा एडिशनल चार्ज इनको मिला है, यानी टोटल अभी पा, इनके पास तीन तीन ऑफिस हो गई हैं। तो हो सकता है कि ये जल्दी चेंज हो जाए, कोई नए यहाँ पे आ जाएं, ठीक है। तो इसके साथ साथ मैं बता दूं कि ये जो है ये बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल अभी बनाया गया है इनको, हो सकता है ये चंद दिनों में चेंज हो जाए, जो डायरेक्टर जनरल कोई दूसरा आ जाए यहाँ पे, इनका जो एडिशनल चार्ज है वो हट जाए, ठीक है। लेकिन फिलहाल हम इनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो बीएसएफ जो कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, और ये जो फोर्स है ये काम करता है बॉर्डर पे, जो किस किस देश के बॉर्डर पे काम करता है, तो पाकिस्तान और बांग्लादेश के बॉर्डर पे काम करता है। दोनों के बॉर्डर को मिलाएं तो ये लगभग 7419 किलोमीटर के बॉर्डर पे ये लोग काम करते हैं, ठीक। इसके पहले बीएसएफ के जो हेड थे वो थे पंकज सिंह। पंकज सिंह जी जो हैं वो इसके हेड थे, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ और बहुत ही गंदे तरीके से मैं लिख रहा हूँ क्योंकि मेरा पेन है नहीं यहाँ पे पास में, तो मैं माउस पे, माउस से ही लिख रहा हूँ। चलिए, इसके पहले जो थे वो पंकज सिंह थे और वो रिटायर हो गए हैं अब, तो उनके जगह पे एस एल थॉमसन को एडिशनल चार्ज दिया गया है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, which medal has been won by Koneru Humpy in the world chess blitz championship. ठीक है, तो विश्व शतरंज ब्लिट्ज चैंपियनशिप में कोनेरू हम्पी ने कौन सा पदक जीता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये क्वेश्चन, क्योंकि इस चैंपियनशिप में कुछ दिन पहले तक मतलब भारत से सिर्फ एक ही विजेता थे, एक ही इसमें आ, पदक जीतने वाले एक ही मेडलिस्ट थे, वो थे विश्वनाथन आनंद, ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद। और यहाँ पे कोनेरू हम्पी भी ग्रैंड मास्टर हैं और इन्होंने इसमें एक मेडल जीता है। वो कौन सा मेडल है? तो वो है सिल्वर मेडल। ये दूसरी भारतीय बनी है जो वर्ल्ड चेस ब्लिट्ज चैंपियनशिप में कोई मेडल जीती हैं। इसी के साथ एक चीज और बता दूं कि इसमें कोई तीसरी भारतीय भी हैं। चलिए, तो ये जो वर्ल्ड चेस ब्लिट्ज चैंपियनशिप था ये कहाँ हुआ था? तो ये कजाकिस्तान में हुआ था और वहाँ पे इसका आयोजन हुआ था, जिसमें गोल्ड मेडल जीती थी कजाकिस्तान की बिम्बिसारा। बीबी सारा वहाँ पे गोल्ड मेडल जीती। वहीं सेकंड मेडल पे जो थी, जो कि सिल्वर मेडल होता है, वो भारत की कोनेरू हम्पी जीती थी। और थर्ड पोजीशन पे भारत की ही सविता श्री थी, जो कि ब्रॉन्ज मेडल जीती हुई हैं। तो ये सारे पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें हैं, ठीक। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, who own, who has won the Khelo India Youth Games 2022 men's under 18 title in hockey. मतलब हॉकी में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 पुरुष अंडर 18 खिताब किसने जीता है? तो ये आप भी जानते होंगे कि खेलो इंडिया जो होता है ये एक स्टेट, मतलब इंटर स्टेट गेम्स होते हैं ये, ठीक है। तो इसमें जो हॉकी में है, तो हॉकी में पुरुष वर्ग में किसने जीता है अंडर 18 वाला खिताब किसने जीता है? तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके साथ साथ मैं एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी कुछ बताऊंगा। सबसे पहले मैं बता दूं कि इसके जो विजेता हैं वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के जो खिलाड़ी थे वो इस खिताब को जीते हुए हैं और किसे हरा कर जीते हैं? तो ये उड़ीसा को हरा कर जीते हैं और ये उड़ीसा को हराए हैं जो कि उड़ीसा की ही राजधानी भुवनेश्वर में इसका आयोजन किया गया था। और तीसरे पोजीशन पे जो थे वो हरियाणा थे। हरियाणा ने झारखंड को हरा के अपना तीसरा पोजीशन इस खिताब में, इस खेल में लिया है। ठीक, वहीं महिला वर्ग में हम लोग बात करें, महिला वर्ग में बात करें तो महिला वर्ग में पहले नंबर पे आई थी हरियाणा में की लड़कियां इसमें जीती थी। वहीं दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश, जो कि पुरुष में मध्य प्रदेश पहले नंबर पे था, ठीक, और तीसरे नंबर पे उड़ीसा था। ठीक, तो जो ये तीन राज्य हैं ये पुरुष और महिला वर्ग दोनों में है तीन राज्य, लेकिन इनका रैंकिंग आगे पीछे हुआ है, बस ये चीज आप लोग देख लेंगे, कोई दूसरा नहीं है। यहाँ जो थर्ड पोजीशन पे है उड़ीसा, ये उड़ीसा ने इसमें भी महिला वर्ग में भी झारखंड को हरा के तीसरा पोजीशन लिया है। वहीं पुरुष वर्ग में हरियाणा ने झारखंड को हरा के तीसरा पोजीशन लिया है। ठीक, तो इतने पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट हैं। और इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि खेलो इंडिया 2023 जो है वो मध्य प्रदेश में उसका आयोजन होगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और अगला जो क्वेश्चन है वो है Indian Army has handed over first ever 3D printed houses for soldiers at which city. मतलब भारतीय सेना ने किस शहर में सैनिकों के लिए पहले 3D मुद्रित घरों को सौंप दिया है। ठीक, तो फर्स्ट 3D प्रिंटेड हाउस जो बना था सोल्जर्स के लिए, ये इंडियन आर्मी में कहाँ पे, किस सिटी में, किस कैंट को आ, समर्पित किया है, किसे सौंपा है? तो ये अहमदाबाद के जो कैंट है उन्हें समर्पित किया है, उन्हें सौंपा है। और इसके साथ साथ कुछ और इंफॉर्मेशन जो है वो इंडियन आर्मी से जो है इंफॉर्मेशन वो आपको जान लेना है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ पे लिख लेने हैं और लिखने के बाद उसके नीचे आपको जो कि स्टार बना के या सर्किल बना के जैसे भी आप पॉइंट करते होंगे या ऐसे एरो बना के करते होंगे, ये चीज़ लिख लेंगे कि जो इंडियन आर्मी के चीफ हैं वो हैं ऑनरेबल जनरल मनोज पांडे जी हैं। और जो मोटो होता है इंडियन आर्मी का वो होता है सेवा परमो धर्मा। ठीक, और इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? ये 15 जनवरी जो कि आने वाला है, 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। वहीं नेवी की बात करें तो नेवी डे कब मनाया जाता है? तो नेवी डे मनाया जाता है कब? तो हाल ही में मनाया गया था नेवी डे, वो था कब? तो 4 दिसंबर को। ठीक है, 4 दिसंबर को नेवी डे मनाया गया था। वहीं इंडियन एयरफोर्स डे की बात करें तो ये 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक, इतना चीज़ आपको याद रखना होगा, ये एग्जाम में पूछता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और क्वेश्चन ये है, Al Nassr is the football club of which country for, uh, for which Ronaldo will play. आप लोग खूब सुन रहे होंगे अभी न्यूज़ में, एकदम फुटबॉल तो काफ़ी चल रहा है, तो फुटबॉल से ही जुड़ी एक खबर आई थी कि रोनाल्डो अब अल नसर फुटबॉल क्लब के लिए खेलेंगे और ये किस देश का फुटबॉल क्लब है ये आपको बताना है। ये एग्जाम में पक्का मैं बोल रहा हूँ किसी ना किसी एग्जाम में आएगा ही आएगा और बहुत जल्द ये किसी पेपर में आएगा। तो इसका जो सही जवाब है वो है सऊदी अरबिया है। ठीक, सऊदी अरबियन ये फुटबॉल क्लब है अल नसर, जो कि रोनाल्डो को, अ, रोनाल्डो के साथ डील किया है। और ये डील कितने समय के लिए किया है, तो ये ढाई साल के डील किया है। अभी तक इसके पहले मतलब, अ, अल नसर के साथ डील करने से पहले Ronaldo Manchester United football club के लिए कॉन्ट्रैक्ट किए थे, उसके, उसके तरफ से खेलते थे, और जो कि इंग्लैंड का एक फुटबॉल क्लब है, ये इंग्लैंड का एक फुटबॉल क्लब है। साथ ही रोनाल्डो के बारे में मैं बता दूं कि ये पुर्तगाल फुटबॉल टीम के कैप्टन हैं, पुर्तगाल से ये बिलोंग करते हैं और ये हाईएस्ट गोल किए हुए हैं, अभी तक सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी हैं। काफ़ी, Instagram पे भी आपको पता होना चाहिए कि इनके सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। आ, अगर एक इंडिविजुअल आदमी की बात करें तो हालांकि सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स Instagram के ही हैं, लेकिन Instagram के, के बाद अगर सबसे ज़्यादा किसी के फॉलोअर्स हैं वो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। ठीक है, तो ये चीज़ आपको जानकारी होनी चाहिए, तो ये आपको इन्फॉर्मेशन रहना चाहिए। तीनों पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ में ये तो इंपॉर्टेंट है ही, इसीलिए तो क्वेश्चन बना है उसका। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और अगला क्वेश्चन है कि who has launched the mobile app Prahari of the BSF in New Delhi. तो न्यू दिल्ली में बीएसएफ के लिए एक मोबाइल ऐप जारी हुई है जिसका नाम है प्रहरी, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे तो आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये एग्जाम में आएगा ही आएगा। ये मतलब KVS का ही नहीं, किसी भी एग्जाम में तो आएगा, एसएससी हो जो भी हो, कहीं ना कहीं ये आने ही वाला है। ठीक, तो ये प्रहरी जो ऐप है इसमें क्या होता है, प्रहरी ऐप में अगर बीएसएफ के कोई भी जवान लीव लेना चाहते हैं तो आप लोग को भी पता होगा कि डिफेंस में लीव लेना बहुत मुश्किल होता है, और ये कई सारे, अ, अधिकारियों से पास होकर कितने सारे लंबा, मतलब बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है कि वो मतलब उनका मालूम नहीं चल पाता है कि अभी किस पोजीशन पे उनका एप्लीकेशन पहुंचा है, लीव एप्लीकेशन। तो काफ़ी कुछ मेहनत से उनको लीव मिलता है, तो उसका स्टेटस ये लोग देख सकते हैं। साथ ही उस पर इनके लिए क्या-क्या एडिशनल अनाउंसमेंट हो रही है, वो सब चीज़ जो गवर्नमेंट के तरफ से अनाउंसमेंट आ रही है वो सब चीज़ इसको में मालूम होगा। एक तरफ से आप लोग समझिए कि इनके लिए एक ऑफिशियल ऐप हो जाएगा जिसमें ये खुद का स्टेटस और नए नए अपडेट्स सारी इन जानकारी इसमें इनको मिलेगी, ठीक है। इसी के साथ कुछ दिन पहले एक और ऐप लॉन्च हुआ था जिसका नाम था आयुष्मान, आ, कुछ कर, आयुष्मान CAPF करके कुछ एक लॉन्च हुआ था, और वो किसके लिए लॉन्च हुआ था, तो वो भी इन्हीं के लिए लॉन्च हुआ था। इसके बारे में आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो फिलहाल ये ऐप का लॉन्च, इस ऐप का लॉन्च किसने किया था, तो वो किए थे अमित शाह। और अमित शाह क्यों, मतलब आप एक रिलेशन बना लीजिए इसमें, क्योंकि बीएसएफ जो होता है ये डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर नहीं आता है, बीएसएफ आता है होम मिनिस्ट्री के अंदर, ठीक है। ये होम मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो इसलिए होम मिनिस्टर अभी कौन है, तो वो है अमित शाह। तो अमित शाह ने ही इसका, इस ऐप का लॉन्च किया था, और ये ऐप लॉन्च हुआ था किसके द्वारा, तो honourable union home and cooperation minister Shri Amit Shah. और साथ में एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट, मतलब इस पे तो स्टार मार्क आप जितना लगाना चाहें लगा दें, ये इतना अच्छा पॉइंट है कि बीएसएफ का एक अदर, एक दूसरा नाम भी है, और वो नाम क्या है, first line of defence of Indian territories, first line of defence of Indian territories. ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे आप लोग मतलब हमेशा याद रखिएगा। अगर ज़्यादा कोई इधर उधर बात कर रहा हो कि बहुत नॉलेज है, बहुत नॉलेज है जीएस से, बस उससे ये पूछ दीजिएगा, वहीं पे वो फेल कर जाएगा, ठीक। चलिए, आपको मैंने बताया ही था एक पिछले एक क्वेश्चन में कि एक नए इनके डायरेक्टर जनरल या चीफ जो भी बोले आप कि बीएसएफ के बनाए गए हैं, जिनका नाम है एस एल थॉमसन या सुजॉय लाल थॉमसन, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आ, आगे बढ़ते हैं क्योंकि अब आगे क्या बढ़ेंगे, अब जितने क्वेश्चंस थे करंट अफेयर लगभग 10 क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और बता दूं आपको कि अभी तक जो लोग हमारे Telegram चैनल और Instagram Facebook Page को फॉलो नहीं किए हैं वो लोग जाके जल्दी से फॉलो कर लें। ये सारा डेटा जो है वन लाइनर्स में बनाकर वीकली आपको Telegram पे शेयर किया जाएगा। अभी आप लोग कॉपी में नोट करें, वन लाइनर बन के वहां पे होगा और बहुत जल्दी इन सब का क्विज भी Telegram ग्रुप पे शुरू हो जाएगा। सारे लिंक जो है वो कहाँ दी हुई है, तो वो दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
तो वहाँ जाकर आप लोग लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट ज्वाइन कर ले। सेशन आपको पक्का अच्छा लगा होगा तो जल्दी जल्दी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करिए। अपने टेलीग्राम्स ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करिए वीडियो की लिंक और वहाँ दिखाइए कि KVS के लिए DAILY CURRENT AFFAIRS बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे हो रहा है। तो इसी के साथ अभी हम लोग इस वीडियो से, आ, वीडियो को ख़त्म करेंगे और जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you. जय हिंद।